नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। सबसे पहले तो आप सभी को छठ महापर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। छठ महापर्व आज हमारा है ना, बिहार के सबसे प्रमुख पर्वों में से एक है हमारा छठ महापर्व, और ये भारत का एकमात्र ऐसा पर्व है जहाँ पर हम उगते सूरज के साथ-साथ डूबते सूरज को भी हम पूजा अर्चना करते हैं, उनका अर्घ करते हैं। तो सबसे पहले सभी को छठ महापर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। और चूँकि शाम को घाट पर जानी है तो हमने सोचा कि क्यों ना सुबह सुबह कुछ पढ़ाई कर लिया जाए, है ना, रिवीजन कर लिया जाए, ये हमारे लिए बेहतर हो जाएगा। तो जल्दी से जल्दी सभी लोग उपस्थित हो जाएं और साथ ही साथ जो जहां कहीं भी जुड़े हो एक बार सभी लोग सेशन को शेयर भी कर दीजिए ताकि मैक्सिमम लोग उपस्थित हो सके। और फिर प्रारंभ करते हैं CurrentAffairs का धमाका। क्योंकि आज संडे है तो संडे को मैंने सोचा कि पूरे एक महीने का CurrentAffairs कंप्लीट कर ले रहे हैं, क्योंकि हमारा शेड्यूल ऐसे ही चलते आ रहा है, Monday to Friday DailyCurrentAffairs, Saturday को वीकली CurrentAffairs और संडे को monthlycurrentaffairs हम करते जा रहे हैं, है ना। तो इसके तहत हमने अभी तक जुलाई, जुलाई नहीं किया था, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर ये हमने कर लिया था। आज जुलाई महीने के जितने भी महत्वपूर्ण घटनाक्रम हैं उन सभी को कवर करेंगे। तो सब लोग तैयार हैं? स्टार्ट करें? चलिए तो सेशन की शुरुआत करते हैं और आज की कक्षा में पूरा जुलाई महीने के महत्वपूर्ण घटनाक्रम जितने भी रहे हैं, जहां से हमारे प्रश्न बन सकते हैं, इन सभी को आज हम कवर करने वाले हैं, ठीक है ना। तो चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं। थोड़ा सा फास्ट चलेंगे, है ना। 100 प्लस लिखा हुआ है लेकिन 100 नहीं है, लेकिन 80 के आसपास इंपॉर्टेंट घटनाक्रम है। आइए एक एक की हम चर्चा पर चर्चा करते हैं, है ना। तो सेशन की शुरुआत एक मोटिवेशनल कोट के माध्यम से कि खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से पूछे बता तेरी रजा क्या है। आइए आज का पहला प्रश्न है कि हाल ही में निम्न में से किस व्यक्ति को पॉइंट ऑफ लाइट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? Who among the following was recently awarded the Point of Light अवार्ड। और पॉइंट ऑफ लाइट अवार्ड की बात कर लें तो आप सबको ही पता है, है ना, कि ये किसको दिया गया है, ये दिया गया है राजिंदर सिंह धट को, ठीक है ना। तो राजिंदर सिंह धट जो है इनको पॉइंट ऑफ लाइट अवार्ड दिया गया है। किसके द्वारा दिया गया है? तो ब्रिटेन के पीएम, है ना, ब्रिटेन के पीएम कौन है? तो ये भारतीय मूल के व्यक्ति हैं जिनका नाम है क्या चीज, है ना, ऋषि सुनक, ठीक है। तो ऋषि सुनक के द्वारा इनको ये अवार्ड दिया गया है, ठीक है ना, ऋषि सुनक के द्वारा। क्यों दिया जाता है? तो कोई भी व्यक्ति ऐसा कार्य किया हो जिससे हमारी युवा पीढ़ी जो है वो मोटिवेटेड हो, है ना, उनसे कोई सीख ले और उनके जीवन पर कुछ उसका प्रभाव पड़े, तो ऐसे जो महत्वपूर्ण कार्य करने वाले लोग हैं उन सभी को पॉइंट ऑफ लाइट अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। और राजेंद्र सिंह धट को देखा जाए तो इस वर्ष इस सम्मान से सम्मानित किया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हाल ही में सत्रहवीं भारतीय सहकारी कांग्रेस का आयोजन कहां किया गया? Where was the seventeenth Indian Cooperative Congress organised? बताएंगे सभी लोग, है ना, सभी लोग इसका उत्तर बताएंगे कहां पर आयोजन किया गया, ठीक है। चलिए इसकी बात कर लें तो ये 1 जुलाई 2023 को नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया था, है ना, नई दिल्ली में। और नई दिल्ली में भी पूछे कहा, तो नई दिल्ली के प्रगति मैदान में, ठीक है, नई दिल्ली के प्रगति मैदान में सत्रहवें भारतीय सहकारी कांग्रेस का आयोजन किया गया था, आप सभी लोग याद रखेंगे। और इस वर्ष का जो थीम है वो है अमृतकाल जीवंत भारत के लिए सहयोग के माध्यम से समृद्धि। अमृतकाल जीवंत भारत के लिए सहयोग के माध्यम से समृद्धि, ये इस वर्ष के इस आयोजन का थीम रहा है, ये भी आप सभी लोग याद रखेंगे, ठीक है। बढ़िया, आगे अगला क्वेश्चन कि हाल ही में हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्प का विलय निम्न में से किस बैंक में किया गया? Recently housing development finance corp was merge with which of the following banks? और आप सभी ने पढ़ा होगा कि हाउसिंग फाइनेंस कॉर्पोरेशन जो है इसका विलय एचडीएफसी बैंक में कर दिया गया, ठीक है। तो एचडीएफसी बैंक में इसका विलय कर दिया गया और इसके साथ ही देखें तो विलय के साथ ही जो इसका धन हुआ है ना, इस आधार पर देखें तो दुनिया की चौथी सबसे बड़ी फाइनेंस कंपनी ये बन चुकी है। तो एचडीएफसी है ना, एचडीएफसी में हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्प का विलय किया गया। इसको भी शॉर्ट में लिखेंगे तो वही होगा एचडीएफसी, ठीक है, लेकिन सी के साथ सीओपी भी यहां पर लिखा जाता है, तो इन दोनों का हाल ही में मर्जिंग किया गया है, ठीक है ना। बढ़े आगे, चलिए अगला क्वेश्चन कि हाल ही में संयुक्त अरब अमीरात भारत आर्थिक शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां किया गया? Where was the UAE India Economic Summit organised recently? और इसकी बात करें क्या होगा इसका उत्तर सभी लोग बताएं, और साथ ही साथ सभी सेशन को शेयर भी करें, ठीक है, सभी लोग सेशन को शेयर भी करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग उपस्थित हो सकें। इसकी बात कर ले, देखिएगा नाम क्या यहाँ पर यूएई इंडिया इकोनॉमिक समिट, यानी कि समिट में अर्थव्यवस्था को लेकर, आर्थिक स्थिति को लेकर है ना बैठकें की जानी थी। और इसकी बात करें तो ये आबू धाबी में इसका आयोजन किया गया है। कहां पर? तो आबू धाबी में इसका आयोजन किया गया है। और इसकी मेजबानी जो है वो एसबीआई कैपिटल के द्वारा, भारत की तरफ से देखें तो एसबीआई कैपिटल के द्वारा यहां पर मेजबानी की गई है। तो इसका आयोजन कहां पर किया गया? आबू धाबी में किया गया है। चलिए बढ़े आगे, अगला क्वेश्चन कि हाल ही में जारी निर्यात आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष 2023 में इलेक्ट्रॉनिक सामानों का भारत का प्रमुख निर्यातक राज्य कौन बन गया है? Which state has become India's leading exporter of electronic goods in financial year 2023 as the recently released export data? Option आप सभी के समक्ष है, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक या फिर महाराष्ट्र। क्या हो जाएगा इसका उत्तर बताएं सभी लोग। चलिए बहुत बढ़िया है ना, ऑप्शन ए के साथ जितने लोग हैं सभी बिल्कुल सही है, है ना। हमने बात किया था यहाँ पर तमिलनाडु, ठीक, इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा तमिलनाडु, ठीक है। पहले देखा जाए तो तमिलनाडु चौथे, तीसरे चौथे स्थान पर आ करती थी, लेकिन इस वर्ष देखा जाए जो हाल ही में भारत सरकार के द्वारा निर्यात को लेकर आंकड़े जारी किए गए हैं, इन आंकड़ों के अनुसार तमिलनाडु इस वर्ष इलेक्ट्रॉनिक सामानों के निर्यात में देखा जाए तो प्रमुख राज्य यहां पर बना हुआ है। और फाइनेंशियल ईयर 2023 की बात कर ले तो 5 बिलियन अमेरिकी डॉलर से भी ज्यादा का निर्यात यहां पर किया गया है, ठीक है ना। तो तमिलनाडु ने कितना, 5 बिलियन अमेरिकी डॉलर जो है इससे भी ज्यादा का निर्यात इस वर्ष किया गया है। तो याद रखिएगा, अब इलेक्ट्रॉनिक सामानों का प्रमुख निर्यातक कौन बन चुका है? तमिलनाडु। कारण क्या था? तो कारण हमने देखा था कि बहुत सारी जो कंपनियां हैं, बड़ी-बड़ी दिग्गज कंपनियां इलेक्ट्रॉनिक सामानों के उत्पादन का इन्होंने अपना सेंटर जो है, उत्पादन सेंटर, वो तमिलनाडु में खोल रखा है, जिसका रिजल्ट ये सारी चीजें देखने को मिली, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि हाल ही में global Indian icon of the icon of the year award से किसे सम्मानित किया गया? Who was recently honored with the Global Indian Icon of the Year Award? और ऑप्शन है आपका सचिन तेंदुलकर, मैरी कॉम, नीरज चोपड़ा या फिर शरत कमल अचंत। चलिए बताइएगा इसका उत्तर क्या होगा।
चलिए, नीरज चोपड़ा नहीं है ना, हमने बात किया था ना यहाँ पर हमारी बॉक्सर जो है मैरी कॉम, ठीक है ना। तो मैरी कॉम की बात कर ले, हाल ही में यूके में इस सम्मेलन का आयोजन किया गया, इंडिया यूके अवार्ड सम्मेलन का आयोजन किया गया, ये पांचवें नंबर का रहा। और इसमें जो हमारी बॉक्सर मैरी कॉम है, मैरी कॉम को global Indian icon of the year award से सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? मैरी कॉम। सचिन तेंदुलकर की बात करें तो अभी हमने देखा था कि सचिन तेंदुलकर है ना, जो हमारा यहाँ पर इलेक्शन कमीशन है, ठीक है ना, इलेक्शन कमीशन, ठीक है, इलेक्शन कमीशन के द्वारा सचिन तेंदुलकर को नेशनल आइकन बनाया गया, ठीक है ना। क्या चीज? तो नेशनल आइकन बनाया गया है। और नेशनल आइकन की बात करें तो सचिन तेंदुलकर के साथ साथ राजकुमार राव को भी, है ना, राजकुमार राव जो है, राजकुमार राव को भी नेशनल आइकन बनाया गया है, आप सभी लोग याद रखेंगे, ठीक है, क्लियर। बढ़े आगे, अगला क्वेश्चन कि हाल ही में किस राज्य की पुलिस के एक विभाग द्वारा भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट, है ना, या पुलिस ड्रोन यूनिट को लॉन्च किया गया है। India's first police drone unit was recently launched by a department of which states police? बताएंगे सभी लोग इसका उत्तर क्या हो जाएगा। ये भारत की पहली है ना, तो हमने देखा था किसके द्वारा, तमिलनाडु पुलिस के द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा, तो तमिलनाडु पुलिस जो है, और तमिलनाडु में भी देखा जाए तो जो चेन्नई पुलिस है, चेन्नई पुलिस, तो चेन्नई पुलिस के विभाग के द्वारा एक पुलिस ड्रोन यूनिट को लॉन्च किया है। कारण क्या है कि वो सारे जंगली इलाके जहां पर पुलिस आसानी से जाकर देखरेख नहीं कर सकती, रिसर्च नहीं कर सकती, वैसी जगहों पर हम क्या करेंगे तो ड्रोन को भेज देंगे। जैसे देखा जाए कई सारे ऐसे जंगली इलाके होते हैं जहां पर पुलिस से ज्यादा एक्टिव कौन होते हैं, तो टेररिस्ट होते हैं, या वहां के जो आ, जो वो नहीं होते हैं लूटपाट वाले वो होते हैं। तो वो अगर जंगल में जाए तो उनकी कहानी ही उलट हो जाती है। इससे बढ़िया है कि हम ड्रोन से सीधे क्या करें, उनके ऊपर निगरानी रखें। तो पुलिस ड्रोन यूनिट जो लॉन्च किया गया भारत की पहली, वो चेन्नई पुलिस के द्वारा किया गया है। और इसके तहत देखा जाए ऐसे ड्रोन का प्रयोग किया गया है जिसमें एआई भी है, है ना, दिन रात, है ना, तो 24 घंटे इसके माध्यम से निगरानी की जा सकती है। ठीक, अगला क्वेश्चन कि हाल ही में भारत के सबसे लंबे समुद्री पुल मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक का नाम बदलकर किसके नाम पर कर दिया गया है। देखिएगा, मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक की बात करें, ये भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल है जिसका निर्माण अभी भी जारी है। दिसंबर के आखिरी में शायद इसका उद्घाटन किया जाएगा। और इसका नाम बदलकर किसके नाम पर कर दिया गया है, तो इसका नाम बदलकर, है ना, बताएंगे सभी लोग, नरेंद्र मोदी, अटल बिहारी वाजपेयी, वीर सावरकर या फिर महात्मा गांधी। क्या हो जाएगा इसका उत्तर?
चलिए बहुत बढ़िया, है ना, इसका नाम जो है अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखा गया है, ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखा गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक जो इसका नाम बदलकर, है ना, अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर कर दिया गया है। क्लियर है, बढ़िया आगे चलिए अगला क्वेश्चन कि हाल ही में एससीओ शिखर सम्मेलन के 23वें संस्करण की मेजबानी किसके द्वारा की गई? Who hosted the 23rd edition of SCO summit recently? और ऑप्शन है भारत, चीन, पाकिस्तान या फिर रूस। चलिए बताइएगा इसका उत्तर क्या होगा। चलिए सेशन को एक बार सभी लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, है ना, सभी लोग सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें तब तो ज्यादा मजा आएगा। चलिए बहुत बढ़िया, देखिएगा अगर हम 2023 की बात कर लें, है ना, अगर हम यहाँ पर 2023 की बात करें तो 2023 में एक हमने देखा जी ट्वेंटी जो रहा इसकी अध्यक्षता भारत ने किया, और साथ ही साथ शंघाई सहयोग कॉर्पोरेशन एससीओ जो रहा इसकी भी अध्यक्षता, दोनों की अध्यक्षता किसके द्वारा, तो दोनों की अध्यक्षता भारत के द्वारा की गई है। किसके द्वारा, तो भारत के द्वारा की गई है, ठीक है। तो ये प्रश्न क्या पूछा, एससीओ शिखर सम्मेलन की मेजबानी, तो ये मेजबानी भी अपना प्यारा भारत के द्वारा किया गया है। और इस वर्ष का इसका जो थीम रहा है याद रखिएगा, थीम क्या रहा, तो towards a, towards a secure SCO, है ना, सिक्योर एससीओ, ठीक है, ये इस वर्ष का थीम रहा है। वहीं जी ट्वेंटी की जो अध्यक्षता की गई, जी ट्वेंटी का थीम क्या रहा, तो जी ट्वेंटी का थीम रहा है इस वर्ष का, है ना, one earth one family one future, जिसकी मेजबानी भारत के द्वारा ही की गई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि हाल ही में स्वयं सहायता समूह की महिलाओं द्वारा बनाए गए उत्पादों के ऑनलाइन बिक्री के लिए निम्न में से कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? देखिएगा भारत में जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है, है ना, जिसे हिंदी में स्वयं सहायता समूह कहते हैं, महिलाओं के द्वारा इस स्वयं सहायता समूह के माध्यम से बड़े स्तर पर, बड़े स्तर पर क्या किया जाता है, उत्पादन किया जाता है। और इन उत्पादन जो उत्पादित वस्तुएं, इन वस्तुओं के बिक्री के लिए हमने एक पोर्टल बना रखा है, है ना, हमने एक पोर्टल बना रखा था, है ना। अब क्या कर दिया हमने, पोर्टल के साथ साथ हमने एक ऐप भी बना दिया और इस ऐप को नाम दिया गया है ई सारस, ठीक है। जैसे अमेजन है, फ्लिपकार्ट है, वैसे ही एक एप्लीकेशन है ई सारस, जिसके माध्यम से वो सभी महिलाएं जो स्वयं सहायता समूह के माध्यम से जुड़ी हुई हैं, उत्पादन करती हैं, इन वस्तुओं को आसानी से इसके माध्यम से खरीदा जा सकता है। तो ई सारस ऐप आप सभी लोग याद रखेंगे। और ये मूल रूप से जो ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएं हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़ी हुई हैं, उनके द्वारा बनाए गए वस्तुओं के बिक्री के लिए बनाए गए। ठीक है, अगला क्वेश्चन, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ने हाल ही में डार्क एनर्जी के बारे में जानकारी प्राप्त करने हेतु एक दूरबीन को लॉन्च किया है जिसका नाम है, बताएंगे। एक दूरबीन लॉन्च किया गया है जो स्पेस में हमारी डार्क एनर्जी है। आप सभी को पता ही होगा, जो हम इंटरनेट चलाते हैं, इंटरनेट में भी है ना, हम कहते हैं ना कि इंटरनेट में सब कुछ है, लेकिन 100% अगर इंटरनेट की बात कर लें तो उस 100% इंटरनेट का हम कितना 3 से 4% ही यूज करते हैं, बाकी छियानवे संतानवे प्रतिशत है ना, उससे डार्क नेट कहा जाता है, जहां तक तो हमारी या आम लोगों की पहुंच ही नहीं है। बड़े-बड़े जो डील किए जाते हैं ना इलीगल, वो सब के सब डार्क नेट के माध्यम से किए जाते हैं। ऐसे ही स्पेस के बारे में तो हम पढ़ते हैं, समझते हैं, लेकिन स्पेस के बारे में हमें पूर्णतः जानकारी नहीं है। 3 से 4% स्पेस के बारे में ही हम जानते हैं, बाकी सब क्या है हमारे लिए डार्क एरिया है। तो वहां पर जो डार्क एनर्जी है इसकी जानकारी के लिए हमने एक क्या किया है, दूरबीन लॉन्च किया है, और इस दूरबीन को नाम क्या दिया गया है, इसको नाम दिया गया है यूक्लिड। ठीक है ना, नाम क्या है इसको, तो इस दूरबीन को नाम दिया गया यहां पर यूक्लिड, आप सभी लोग याद रखेंगे। ठीक है, क्लियर, ठीक है ना। किसका है ये, तो ये यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी जो है, है ना, ये किसके द्वारा छोड़ा गया है, तो यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी, ठीक है ना, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी जो है इसके द्वारा छोड़ा गया है। और किसने छोड़ा हुआ है, तो ये स्पेस एक्स जो है, है ना, एलन मस्क की कंपनी, इसके रॉकेट के माध्यम से इसे छोड़ा गया है। तो यूक्लिड नामक दूरबीन है, आप सभी लोग याद रखेंगे। ठीक है, बिल्कुल 6 महीने का भी करवाऊंगा, कहाँ टेंशन ले रहे हैं, ठीक है ना। मैंने बोला था ना कि छठ समाप्त होने दीजिए, 6 महीने का मैं एक साथ करवा दूंगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन कि कोल इंडिया के नए चेयरमैन और एमडी के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है। और यहां पर हम बात करें कोल इंडिया लिमिटेड जो है इसके नए चेयरमैन है ना, नए एमडी कौन बने हैं, पोलावरापू एम प्रसाद है ना, पीएम प्रसाद जो है, पीएम प्रसाद इसके नए चेयरमैन और एमडी बनाए गए हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन कि भारत के सॉलिसिटर जनरल के रूप में किसे फिर से नियुक्त किया गया है, यानी कि पहले से ये सॉलिसिटर जनरल थे लेकिन फिर से इनकी नियुक्ति यहां पर कर दी गई है। कौन थे वो, तो वो थे आपके तुषार मेहता। ठीक है, तो भारत के सॉलिसिटर जनरल कौन है, तुषार मेहता है, है ना, पहले से थे और फिर से इनका कार्यकाल जो है यहां पर बढ़ा दिया गया है। ठीक है, बढ़िया आगे अगला क्वेश्चन कि भारत के पहले स्वदेशी रूप से विकसित परमाणु ऊर्जा रिएक्टर का वाणिज्यिक परिचालन कहां शुरू किया गया है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट में होगा, है ना, क्योंकि परमाणु ऊर्जा जो है आप सबको पता ही है सबसे स्वच्छ ऊर्जा में से एक है, है ना। स्वच्छ तो उतना नहीं कहेंगे क्योंकि रेडिएशन बड़े स्तर पर यहां पर उत्पादित होता है, लेकिन अगर हम नवीकरणीय ऊर्जा कहें तो उसमें हम परमाणु ऊर्जा की बात करते हैं। और अब पहले देखा जाए तो सबसे पहले हमने यूएसएसआर के सहयोग से स्थापित किया था, फिर अमेरिका के सहयोग से। तो अभी तक हम विदेशी सहयोग के माध्यम से भारत में परमाणु ऊर्जा रिएक्टर स्थापित करते रहे, लेकिन पहली बार भारत का स्वदेशी रूप से विकसित परमाणु ऊर्जा रिएक्टर हमने शुरू कर दिया और इससे हमारी बिजली का उत्पादन भी हो रहा है। कहां पर? तो गुजरात में, ठीक है। और गुजरात में कहां पर? तो काकरापार, ठीक है ना, आप सभी ने पढ़ा होगा काकरापार, है ना। तो काकरापार आपका पावर प्लांट है, वहीं पर भारत के पहले स्वदेशी रूप से विकसित परमाणु ऊर्जा रिएक्टर का वाणिज्यिक परिचालन प्रारंभ कर दिया गया है, ठीक है। इसकी क्षमता कितनी है? तो 700 मेगावाट क्षमता की ये हमने ये रिएक्टर स्थापित कर रखा है, ठीक है। तो गुजरात के काकरापार में क्या किया गया है? तो इसका उद्घाटन किया गया है, परिचालन प्रारंभ किया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पतले प्लास्टिक बैगों पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? तो हमने देखा था पतले, जैसे ये रैपिंग वाला होता है ना, कोई भी सामान है उसको रैप करके हम एक जगह से दूसरी जगह भेज दें, तो ऐसे पतली प्लास्टिक जो है इसको बैन करने वाला दुनिया का पहला देश जो बना हुआ है वो है न्यूजीलैंड, ठीक है ना। कौन है? तो न्यूजीलैंड है। और इसी न्यूजीलैंड को भारत के द्वारा पराजित करके विश्व कप में अपनी जगह बनाई गई है, ठीक है। तो यही न्यूजीलैंड है जो पतले प्लास्टिक बैगों पर पूर्णतः प्रतिबंध लगा चुका है, ठीक। अगला क्वेश्चन, कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन का नया अस्थायी सदस्य बना है? Which country has become the new permanent member of Shanghai Cooperation Organisation? चलिए बताइएगा इसका उत्तर क्या होगा। सभी लोग सेशन को शेयर नहीं कर रहे हैं, ठीक है, शेयर करें एक बार। चलिए यहां पर सभी लोग ईरान के साथ जा रहे हैं, जो कि बिल्कुल सही उत्तर है, है ना। ईरान जो है, ईरान, ईरान शंघाई सहयोग संगठन का नया अस्थायी सदस्य बना हुआ है, ठीक है, याद रखेंगे। सही उत्तर क्या हो जाएगा? ईरान हो जाएगा। अगला, South Asian Football Federation Championship 2023 का टाइटल किस देश ने जीता है? बताएंगे सभी लोग, इसका क्या हो जाएगा उत्तर? चलिए बहुत बढ़िया, एक मिनट थोड़ा सा मैं पैड एडजस्ट कर लूं, बड़ा दिक्कत कर। चलिए इसका जो सही उत्तर होगा क्या हो जाएगा, है ना। अगर हम बात करें South Asian Football Federation Championship 2023 की, तो इसके विजेता टीम कौन है? अपना प्यारा भारत। किसको? तो कुवैत को पराजित करते हुए, कुवैत को पराजित करते हुए भारत ने यहां पर अपना विजय सुनिश्चित किया हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन की बैंक ऑफ बड़ौदा के नए सीईओ और एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और बैंक ऑफ बड़ौदा की बात कर ले तो यहां पर देवदत्त चंद जो है, ठीक है ना, कौन? तो देवदत्त चंद जो है इनको बैंक ऑफ बड़ौदा के सीईओ और एमडी के रूप में नियुक्त किया गया है। क्लियर? आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में डीजीसीए ने ड्रोन टेक्नोलॉजी के लिए किसके साथ समझौता किया है, है ना। और डीजीसीए की बात करें, चूंकि वर्तमान में भविष्य हम देख रहे हैं, है ना, कि भविष्य क्या है, ड्रोन का ही है, हर जगह इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। और ड्रोन के लिए, है ना, ड्रोन टेक्नोलॉजी के लिए डीजीसीए ने किसके साथ, तो याद रखिएगा, है ना, नवीन एयर टेक्नोलॉजी सहयोग के लिए यूरोपीय विमानन, है ना, इसको क्या बोलेंगे अंग्रेजी में, है ना, ई ए एस ए, ठीक है, ई ए एस ए, इसका फुल फॉर्म दिमाग में नहीं आ रहा है, है ना, क्या होगा इसका फुल फॉर्म, क्या होगा एक बार बताएंगे सभी लोग। ये जूम कैसे हो गया, चलिए इसका सही उत्तर क्या होगा, ई ए एस ए, इसका फुल फॉर्म अगर हम देखें, यूरोपीय विमानन नियामक यूरोपीय संघ विमानन सुरक्षा एजेंसी। अब इसका फुल फॉर्म, चलिए इसके फुल फॉर्म की हम बात कर लेंगे, लेकिन इसका सही उत्तर क्या है, ई ए एस ए जो है, ठीक है, इसके साथ हाल ही में हमने समझौता किया है ताकि ड्रोन टेक्नोलॉजी के लिए हम क्या कर सके, तो नई नई जो इसमें टेक्नोलॉजी आ रही है उसको यहां पर शामिल किया जा सके। अगर हम ड्रोन की बात करें, वर्तमान समय में क्या है, सबसे ज्यादा इसका प्रयोग देखने को मिल रहा है। जैसे पहाड़ी क्षेत्र है, वहां पर अगर कोई वस्तु भेजना तो सड़क के माध्यम से सुबह से शाम हो जाती है, दिखता है शहर की वो रहा, लेकिन पहुंचने में सुबह से शाम हो जाती है। ड्रोन सीधे उड़ा के वहां पर पहुंचाया जा सकता है, ठीक है। तो इसलिए डीजीसीए ने ई ए एस ए के साथ क्या किया है, तो एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया हुआ है, सभी लोग याद रखेंगे, ठीक है, क्लियर। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, रवि जी का यहाँ पर बिल्कुल सही है, यूरोपियन एयरलाइंस सिक्योरिटी एजेंसी, बहुत बढ़िया है, ठीक है ना। विमान यूरोपीय नहीं, सिक्योरिटी हो जाएगा ना, सुरक्षा है, हाँ, यूरोपियन एविएशन सेफ्टी एजेंसी, ये होगा इसका फुल फॉर्म, यहां पर लिख लीजिएगा, यूरोपीय एविएशन सुरक्षा एजेंसी, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। अब बहुत दिन से मैंने देखा भी नहीं था, दिमाग से थोड़ा सा उतर गया था, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन कि हाल ही में किस भारतीय फुटबॉल खिलाड़ी को पुरुष फुटबॉलर ऑफ द ईयर के रूप में नामित किया गया है? और यहां पर हम बात करें, है ना, तो सही उत्तर क्या था बताएंगे सभी लोग, है ना। तो यहां पर इनका नाम कभी भूल सकते नहीं भूल सकते, लालियान जुआला चांगते। तो लालियान जुआला चांगते जो है, इनकी अगर हम बात करें तो इनको हाल ही में इस वर्ष के लिए पुरुष फुटबॉलर ऑफ द ईयर के रूप में नामित किया गया है। ठीक है, याद रखेंगे सभी लोग। क्लियर, बढ़े आगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, है ना। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में ग्रीन हाइड्रोजन 2023 पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहां किया गया, है ना। ये जुलाई में था, किया जा रहा है, कहां किया गया, अब हमारा प्रश्न हो जाएगा। तो देखिए ग्रीन हाइड्रोजन जो है ये सबसे स्वच्छ ऊर्जा है, क्योंकि इसके जलाने से कार्बन का उत्सर्जन नहीं होता, बल्कि जल और जलवाष्प का उत्सर्जन होता है। और इसका देखा जाए हाल ही में कहां पर, तो नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया है। ठीक है, नई दिल्ली में किसके द्वारा उद्घाटन किया गया, तो हमारे केंद्रीय ऊर्जा मंत्री जो है आर के सिंह, आर के सिंह के द्वारा इस सम्मेलन का आयोजन किया गया है, उद्घाटन किया गया है। और इसका मूल उद्देश्य क्या है कि हाइड्रोजन को लेकर, ग्रीन हाइड्रोजन को लेकर क्या-क्या तकनीकी हो सकती है, किस तरीके से भविष्य में इसका प्रयोग किया जाए, इन सभी पर यहां पर बातचीत हुई, है ना। अगला क्वेश्चन कि हाल ही में क्यू डोंगयू किस संगठन के महानिदेशक के रूप में चुने गए हैं। ठीक है, और क्यू डोंगयू की बात कर ले तो ये जो हमारा है ना फाओ है ना, फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन है ना, फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन, इसके महानिदेशक रूप में हाल ही में क्यू डोंगयू को चुना गया। और क्यू डोंगयू की बात कर ले तो ये मूल रूप से चीन के रहने वाले हैं। ठीक है, तो चीन के क्यू डोंगयू अब फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन जो है इसके महानिदेशक के रूप में इनकी नियुक्ति की गई है। ठीक, अगला क्वेश्चन कि हाल ही में Bharat global crisis response group के चैंपियनशिप में शामिल हुआ है, चैंपियनशिप समूह में शामिल हुआ है। इस समूह की स्थापना कब की गई थी? अगर हम यहां पर बात कर ले, ये है क्या देखेगा यहां पर ग्लोबल क्राइसिस रिस्पांस ग्रुप जो है ये है क्या, है ना, ये चैंपियन समूह है क्या, तो याद रखिएगा, है ना, 2022 में इसका गठन किया गया था, मार्च 2022 में, जिसका मूल उद्देश्य क्या है कि जो खाद्य सुरक्षा है, खाद्य सुरक्षा, ऊर्जा और वित्त के क्षेत्र में जो भी यहां पर हो, है ना, इन सभी के क्षेत्र में जो वैश्विक मुद्दे हो उन सभी पर बैठकर चर्चा पर चर्चा करना और उसका एक रिजल्ट निकालना, इस उद्देश्य से मार्च 2022 में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, तो मार्च 2022 में इसकी स्थापना की गई थी, आप सभी लोग याद रखेंगे। ठीक है, बढ़िया आगे चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जीके सतीश रोसनेफ्ट कंपनी के निदेशक मंडल में शामिल होने वाले पहले भारतीय हैं। यह कंपनी किस देश से संबंधित है? तो यहां पर एक कंपनी है, याद रखिएगा, ये रोसनेफ्ट कंपनी है, ये मूल रूप से रसिया की कंपनी है और तेल उत्पादन के क्षेत्र में है ना, तेल उत्पादन जो है ऑयल कंपनी ये है और रूस की दिग्गज कंपनियों में से एक है। जैसे हमारी ओ हो गई, है ना। उसके बाद यहाँ पर देखा जाए इंडियन ऑयल, ये जितने भी ऐसी कंपनियां हैं दिग्गज कंपनियों में आती है। वैसे ही रॉसनेफ्ट कंपनी जो है ये रूस की ऑयल प्रोडक्शन के क्षेत्र में दिग्गज कंपनी रही है और इसके निदेशक मंडल में शामिल होने वाले पहले भारतीय भारतीय हमारे कौन है, तो ये है जी के सतीश, आप सभी लोग याद रखेंगे, ठीक। लड़ाई नहीं करनी है, है ना, लड़ाई होगी तो ब्लॉक करूंगा अभी तुरंत, है ना। आज छठ पूजा है, छठ पूजा प्यार का त्योहार है, है ना, सम्मान का त्योहार है, तो एक दूसरे से प्यार रखो, है ना, ठीक है, लड़ाई झगड़ा नहीं, नहीं तो अभी तुरंत ब्लॉक कर दिए जाओगे। अगला क्वेश्चन कि सेल्वेक्स अभ्यास के सातवें संस्करण का आयोजन भारत और किस देश के नौसेना के मध्य किया गया? और सेल्वेक्स आप सभी को पता ही है, है ना, ये देखा जाए किसके किसके, तो भारतीय नौसेना और अमेरिकी नौसेना, ठीक है, भारतीय नौसेना और अमेरिकी नौसेना के मध्य में हाल ही में सेल्वेक्स अभ्यास जो है इसका आयोजन किया गया है, ठीक है। बढ़िया आगे चलिए अगला क्वेश्चन, कोची में इसका आयोजन किया गया था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, है ना। और अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र ये भारत के ही है, है ना, के राजा रमन, ठीक है। तो के राजा रमन जो है इनको हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, याद रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि भारत के किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने कनाडा ओपन टाइटल जीता हुआ है? और कनाडा ओपन टाइटल की बात कर ले तो ये जीता हुआ है लक्ष्य सेन ने, ठीक है। तो 21 वर्षीय ये लक्ष्य सेन कनाडा ओपन जो है इसका टाइटल अपने नाम किया हुआ है, ठीक। बढ़िया आगे अगला क्वेश्चन, यूथ वर्ल्ड तीरंदाजी चैंपियनशिप की रिकर्व कैटेगरी में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हुए हैं? यहां पर हमने बात किया था इस कैटेगरी में पार्थ सालुंके जो है, है ना, पार्थ सालुंके ये गोल्ड मेडल जीतने वाले ऐसे पहले खिलाड़ी बने हुए। किसमें? तो तीरंदाजी में भी कौन सी, तो रिकर्व कैटेगरी में, और ऐसा करने वाले पहले भारतीय पार्थ सालुंखे बने हुए, ठीक है, पार्थ सालुंखे, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिएगा, राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग जो है इसके अध्यक्ष के रूप में किसे हाल ही में नियुक्त किया गया है? और यहां पर बात कर ले तो मद्रास और पटना के उच्च न्यायालय में पहले काम कर चुके मुख्य न्यायाधीश के रूप में कौन? जस्टिस एपी शाही, ठीक है। तो जस्टिस एपी शाही जो है, जस्टिस एपी शाही को हाल ही में राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग जो है इसका अध्यक्ष इनको बनाया गया है। ठीक है, अब बात करें कि ये राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग, इसकी स्थापना कब हुई थी, तो ये एक प्रकार की अर्ध न्यायिक न्याय है जिसकी स्थापना 1988 में किया गया था। ठीक है ना, 1988 में इसकी स्थापना की गई थी। और राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग, इसका मूल उद्देश्य क्या है कि आप मान लीजिए हम क्या है, उपभोक्ता है, है ना, हम उपभोक्ता है, लेकिन कई बार होता क्या है, कई दुकान वाले या कई देखा जाए फैक्ट्रीज वाले सामान जो होते हैं बेकार दे देते हैं, उपभोक्ता का पैसा बर्बाद होता है, है ना। तो ऐसी स्थिति में इसका निवारण कौन करेगा, है ना। तो ये सारी चीजें, और इसी के आधार पर उपभोक्ता फोरम भी वहां पर खोला गया है, जहां के माध्यम से हम केस का निपटारा इजिली तरीके से कर सकते हैं। तो कौन बनाया गया यहाँ पर, जस्टिस एपी शाही, सभी लोग याद रखेंगे। ठीक, अगला क्वेश्चन है ना, अगला क्वेश्चन है कि भारतीय रिजर्व बैंक ने किसे नए कार्यकारी निदेशक के तौर पर नियुक्त किया है। और यहां पर बात करें तो पी वासुदेवन, ठीक है, याद रखेंगे सभी लोग, पी वासुदेवन जो है, पी वासुदेवन को हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने नए कार्यकारी निदेशक के तौर पर इनको नियुक्त किया हुआ है। अगर हम यहां पर बात करें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की, तो ये भारत का केंद्रीय बैंक है, बैंकों का बैंक है, नोट छापने की जिम्मेदारी इसकी, महंगाई कंट्रोल करने की जिम्मेदारी इसकी, जिसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को किया गया था। ठीक है ना, तो 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना की गई है। और ये भारत के साथ साथ है ना, बर्मा जो है और पाकिस्तान, इन दोनों के केंद्रीय बैंक के रूप में भी ये कार्य कर चुका है। वर्तमान में इसके गवर्नर कौन है, तो वर्तमान में गवर्नर है शक्तिकांत दास। ठीक है ना, शक्तिकांत दास जो है ये वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर है। ठीक है, इसकी मुख्यालय बात करें तो मुख्यालय कहां पर है, मुंबई में, सबको ही पता है। ठीक, बढ़े आगे, अगला question, basketball federation of India के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। और बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया जो है इसके अध्यक्ष देखा जाए तो हाल ही में तमिलनाडु बास्केटबॉल फेडरेशन जो है, एसोसिएशन जो है, उसके अध्यक्ष जो थे जिनका नाम था आधव अर्जुन, है ना, आधव अर्जुन को बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। तो अब वर्तमान में बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष कौन है, तो ये है आधव अर्जुन, सभी लोग याद रखेंगे। ठीक, बढ़े आगे चलिए अगला क्वेश्चन कि भारत ने इलेक्टोरल कॉर्पोरेशन के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? इलेक्टोरल कॉर्पोरेशन के लिए, और इलेक्टोरल कॉर्पोरेशन की बात कर लें है ना, तो भारत का चुनाव आयोग और एक आपका पनामा का इलेक्टोरल ट्रिब्यूनल जो है, इलेक्टोरल ट्रिब्यूनल, इसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है। यानी कि भारत ने पनामा के साथ ये हस्ताक्षर किया हुआ है। ठीक है, पनामा के साथ हस्ताक्षर किया हुआ है। इसके माध्यम से जो चुनाव के समयकाल पर जो मैनेजमेंट होती है, प्रबंधन होती है, इन सभी में सहयोग करने के उद्देश्य से। ठीक है, बढ़िया, आगे क्लियर है।
चलिए बढ़ते हैं आगे अगले प्रश्न की ओर कि महाराष्ट्र के नए उप मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है, है ना। महाराष्ट्र के देखिएगा, महाराष्ट्र के अगर मुख्यमंत्री की बात करें, है ना, सीएम की बात करें तो सीएम कौन है, ये है एकनाथ शिंदे, है ना, एकनाथ शिंदे। और उसके बाद देखा जाए यहाँ पर डिप्टी सीएम की अगर बात कर लें तो दो यहाँ पर डिप्टी सीएम है, कौन कौन से हैं, है ना, दो डिप्टी सीएम कौन कौन से हैं, है ना। तो हाल ही में देखा जाए, ठीक है, तो एक तो हो गया आपके देवेंद्र फडणवीस, कौन, देवेंद्र फडणवीस, ठीक है ना, देवेंद्र फडणवीस, है ना, एक तो ये हो गए यहाँ के डिप्टी सीएम, और दूसरे कौन, तो दूसरे यहाँ पर अजीत पवार, ठीक है ना, कौन, तो अजीत पवार। तो दो लोग जो यहाँ पर डिप्टी सीएम है, तो अजीत पवार ऑप्शन बी में है, ये हमारा सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो महाराष्ट्र के यहाँ पर मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस और अजीत पवार, ये दोनों ही यहाँ के क्या हैं, तो उप मुख्यमंत्री हैं, आप सभी लोग याद रखेंगे, ठीक। बढ़े आगे अगला क्वेश्चन कि हाल ही में world shooting para sports world cup में किस खिलाड़ी ने गोल्ड मेडल जीता हुआ है। और यहां पर बात करें गोल्ड मेडल जीतने वाले कौन है, तो ये है रुद्राक्ष खंडेलवाल, ठीक है, रुद्राक्ष खंडेलवाल जो है ये गोल्ड मेडल जीतने वाले यहां पर भारतीय खिलाड़ी बने हुए, ठीक। बढ़े आगे चलिए अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। अगला क्वेश्चन कि लॉर्ड हनुमान को किस चैंपियनशिप का आधिकारिक शुभंकर घोषित किया गया है। और लॉर्ड हनुमान की बात करें तो हाल ही में जो एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन किया गया, इसके देखा जाए शुभंकर के रूप में लॉर्ड हनुमान को यहां पर घोषित किया गया है, आप सभी लोग याद रखेगा। और इसका आयोजन कहां पर किया गया, आयोजन तो थाईलैंड में है ना। अगर हम आयोजन की बात कर ले तो इसका आयोजन कहां पर किया गया, तो थाईलैंड में किया गया। और थाईलैंड में भी कहा, तो थाईलैंड के बैंकॉक में, तो बैंकॉक में इसका आयोजन किया गया। और इस चैंपियनशिप का आधिकारिक शुभंकर जो है वो हमारे लॉर्ड हनुमान को घोषित किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि हाल ही में आईआईटी मद्रास की जंजीबार परिसर का प्रभारी निदेशक किसे नियुक्त किया गया है। अभी हमने देखा कुछ दिन पहले ही, है ना, इसी महीने में आईआईटी मद्रास की जंजीबार की जो परिसर है उसका उद्घाटन किया गया, यानी कि अब वहां पर कोर्सेज प्रारंभ हो चुके हैं, ठीक है ना। और आईआईटी मद्रास जो है इसका वैश्विक कैंपस जो है वही जंजीबार में खोला गया है, पहला वैश्विक कैंपस है। और इसके देखा जाए, है ना, प्रभारी निदेशक किसे नियुक्त किया गया है, तो इसी, है ना, इसी आईआईटी से पढ़ी हुई एक देखा जाए पूर्व छात्रा है प्रीति अघलायम, है ना। तो प्रीति अघलायम याद रखेंगे, प्रीति अघलायम जो है ये जांजीबार परिसर की प्रभारी निदेशक नियुक्त की गई है। क्लियर है?
बढ़े आगे, चलिए अगला क्वेश्चन कि हाल ही में जारी एक आंकड़े के अनुसार पिछले पंद्रह वर्षों के दौरान भारत में कुल कितने मिलियन लोग गरीबी रेखा से बाहर निकले हैं। भारत में देखिए गरीबी तगड़े स्तर पर थी, लेकिन हाल ही में यूएनडीपी के द्वारा एक रिपोर्ट जारी किया गया है और इसमें कहा गया है कि पिछले पंद्रह वर्षों में यानी कि 2005-6 से लेकर 2019-21 तक की बात कर लें तो ये पिछले पंद्रह वर्षों में देखें तो 415 मिलियन लोग जो है भारत में ये गरीबी रेखा से बाहर निकले हुए हैं। तो कितनी बढ़िया चीज है, पंद्रह वर्षों में 415 मिलियन लोग, यानी कि चार है ना, एक मिलियन में दस लाख हो गया है ना, तो या ये क्या हो गया, दस लाख करोड़, दस करोड़, इकतालीस, साढ़े इकतालीस करोड़ लोग जो हैं वो गरीबी रेखा से बाहर निकले हुए हैं। ठीक है, तो ये तगड़ी आंकड़ा है, याद रखिएगा, यूएनडीपी के द्वारा ये आंकड़ा जारी किया गया है, है ना। यूएनडीपी यानी कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है इसके द्वारा ये सूचकांक जारी किया गया है, वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक, जिसमें ये रिपोर्ट आप सभी के दिए गए थे। ठीक है, आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर कि जीएसटी काउंसिल की पचासवीं बैठक में ऑनलाइन गेमिंग पर कितने प्रतिशत जीएसटी निर्धारित की गई है। देखिएगा ऑनलाइन गेमिंग जो था ना, पहले इस पर टैक्स ही नहीं लगता था, क्यों? क्योंकि इसको वेब ब्राउजिंग की कैटेगरी में रखा गया था। ठीक है, कंपनी वाले कहते थे भैया ये तो वेब, वेब ब्राउजिंग कैटेगरी में, हमने कहा इससे कैसे काम चलेगा, ठीक है, इससे बड़ा कमा रहे हैं, चाइना वाले कितने कमा रहे हैं ऑनलाइन गेमिंग के माध्यम से, तो हमने क्या कर दिया, इस पर हमने जीएसटी लगा दिया है ना, इस पर हमने क्या कर दिया, जीएसटी लगा दिया, और अब इस पर 28% जीएसटी लागू कर दी गई है। तो ऑनलाइन गेमिंग हो गया, घुड़दौड़ हो गया, कैसीनो हो गया, इन सभी की कमाई पर 28% की जीएसटी निर्धारित कर दी गई है। ठीक, अगला क्वेश्चन कि जीमेक्स मैरीटाइम एक्सरसाइज 2023 का आयोजन भारत और किस देश की नौसेना के बीच किया गया। और जीमेक्स की बात कर लें, है ना, जीमेक्स की बात करें, नाम से ही आप सभी को दिखाई दे रहा होगा कौन कौन सा, तो जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज। ठीक है, यानी कि ये क्या है, तो जापान और भारत के मध्य में होने वाला ये एक्सरसाइज है। ठीक है, जापान और भारत के मध्य में होने वाला, ठीक है, आप सभी लोग याद रखेंगे। ठीक, और हाल ही में इसका आयोजन जो है ये बंगाल की खाड़ी में किया गया। ठीक है, कहां पर, तो बंगाल की खाड़ी में इसका आयोजन किया गया है। क्लियर, आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर कि ग्लोबल फायर पावर की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेनाओं में भारत की रैंक क्या है, है ना, भारत की रैंक क्या है, सभी लोग बताएंगे। ठीक है, हाल ही में ग्लोबल फायर पावर की द्वारा यहां पर रिपोर्ट जारी किया गया है, इसमें भारत की रैंक क्या है, पह, दूसरी, तीसरी, चौथी या फिर पांचवी, बताइएगा। तो अगर हम यहां पर बात करें भारत की, तो भारत के पास दुनिया की चौथी सबसे शक्तिशाली आर्मी है, चौथी सबसे शक्तिशाली सेना है, आप सभी लोग याद रखेंगे।
टॉप की बात करें, है ना, टॉप की बात करें, सबसे शक्तिशाली सेना अमेरिका के पास है, है ना, सबसे शक्तिशाली सेना अमेरिका के पास है, आप सभी लोग याद रखेंगे। फिर दूसरे नंबर पर रूस, तीसरे नंबर पर चीन और चौथे नंबर पर अपना प्यारा भारत हो जाएगा, ठीक है। और सबसे कमजोर सेना जो है वो भूटान और आइसलैंड के, भूटान और आइसलैंड के पास है, ठीक है। तो दुनिया की चौथी सबसे शक्तिशाली पावर जो है सेना की वो भारत के पास है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि वर्ष के सर्वश्रेष्ठ एशियाई अंडर 20 पुरुष एथलेटिक चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन यहाँ पर बने हुए हैं? तो याद रखेगा, है ना, भारतीय ट्रिपल जंपर है सेल्वा प्रभु तिरुमरन, है ना, सेल्वा प्रभु तिरुमरन, है ना। तो सेल्वा प्रभु तिरुमरन जो है ये सर्वश्रेष्ठ एशियाई अंडर 20 पुरुष एथलीट चुने जाने वाले पहले भारतीय यहाँ पर बने हुए हैं। और ये क्या है, कौन से गेम से? तो ट्रिपल जंपर है, है ना। ये क्या है? तो ट्रिपल जंपर है, ठीक है ना, ट्रिपल जंपर है, है ना। और इनको देखा जाए तो सर्वश्रेष्ठ एशियाई अंडर 20 पुरुष एथलीट यहां पर चुना गया है, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि कॉमनवेल्थ वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप की 40 किलोग्राम कैटेगरी में किसने गोल्ड मेडल जीता हुआ है? और यहां पर देखा जाए सबसे पहली बात कि ये वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप जो हुई आपकी कॉमनवेल्थ की, कहां पर हुई? तो इसका आयोजन जो हुआ ये ग्रेटर नोएडा में किया गया, ठीक है ना। आयोजन की बात कर ले तो इसका आयोजन कहां पर किया गया? ग्रेटर नोएडा में। और ग्रेटर नोएडा में कहा तो गौतम बुद्ध जो यूनिवर्सिटी है, गौतम बुद्ध यूनिवर्सिटी में इसका आयोजन किया गया। और यहां पर जो ज्योत्सना सबर है, ज्योत्सना सबर के द्वारा 40 किलोग्राम की कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता गया है। क्लियर है? आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि पीएम मोदी को किस देश के सर्वोच्च सम्मान Grand Cross of the Legion of the Honour से सम्मानित किया गया है? और ये सम्मान जो है ये फ्रांस का है, ठीक है ना। तो फ्रांस के सर्वोच्च सम्मान से हाल ही में मोदी जी को सम्मानित किया गया और उस सम्मान को Grand Cross of the Legion of Honour नाम दिया जाता है, ठीक है। तो इससे हमारे भारतीय प्रधानमंत्री मोदी जी को सम्मानित किया गया है। अगला, एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप के 100 मीटर हर्डल्स में किस भारतीय ने पहला गोल्ड मेडल जीता हुआ है? और यहां पर हमने बात किया था ना कौन, ज्योति याराजी, ठीक है। तो ज्योति याराजी जो है ये 100 मीटर हर्डल्स में है ना इन्होंने गोल्ड मेडल जीता हुआ है, आप सभी लोग याद रखेंगे, ठीक, क्लियर, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन कि सशस्त्र बलों के बीच बाजरा और स्वस्थ भोजन के उपयोग को बढ़ावा देने हेतु हाल ही में फसाई ने किस मंत्रालय के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो यहां पर हमने बात किया था रक्षा मंत्रालय के साथ। आप सभी ने देखा होगा कि वर्ष 2023 जो है, वर्ष 2023 को है ना बाजरे का वर्ष घोषित किया गया, ठीक है ना, बाजरे का वर्ष। और हाल ही में जो अभी-अभी जो बीपीएससी टीचर वाला एग्जाम हुआ था ना, इसमें यह प्रश्न पूछा गया है कि यूनाइटेड नेशन के द्वारा किस वर्ष को बाजरे का वर्ष घोषित किया गया है। तो 2023 का वर्ष जो है इसे बाजरे का वर्ष घोषित किया गया है। और बाजरे की बात करें, हमारे पुराने लोग बाजरे का सेवन करते थे तो 100 वर्ष जीते थे, और आज हम उनसे बढ़िया खा रहे हैं तो हम, है ना, देखा जाए तो 60-70 में ही लुढ़क जा रहे हैं, ठीक। तो अब ये जो भारतीय सेना है, रक्षा बल है, सशस्त्र बल है, इन सभी में बाजरे को बढ़ावा देने के लिए रक्षा मंत्रालय और फसाई के बीच समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है, ठीक है ना। बढ़े आगे, चलिए अगला क्वेश्चन कि किसने हाल ही में national multi multi dimensional poverty index जारी किया गया। अभी हमने वैश्विक की बात की जो यूएनडीपी के द्वारा जारी किया जाता है, और नेशनल की बात करें तो ये नीति आयोग के द्वारा जारी किया जाता है। किसके द्वारा? तो नीति आयोग के द्वारा। तो जो हमारे नीति आयोग जो भारत की थिंक टैंक है, इसके द्वारा हाल ही में national multi dimensional poverty index जारी किया गया है। और इसकी बात कर ले, है ना, तो गरीबी जो है, गरीबी अब है ना कितना रह चुका है, तो शहरी क्षेत्रों में देखें, है ना, तो शहरी क्षेत्रों में पांच दशमलव दो सात प्रतिशत और ग्रामीण क्षेत्रों में उन्नीस दशमलव दो आठ प्रतिशत यहाँ पर गरीबी रह चुकी है। और भारत में देखें तो ये घटकर अब मात्र चौदह दशमलव, है ना, यहाँ पर तीनों डेटा लिख देता हूं ताकि आप सभी को याद हो जाए। अगर भारत की बात कर ले तो भारत में अब गरीबी, बहुआयामी गरीबी जो है ये चौदह दशमलव नौ छह प्रतिशत रही है। भारत के शहरी क्षेत्रों में अगर हम बात करें गरीबी की मल्टी डायमेंशनल की, तो ये पांच दशमलव दो सात प्रतिशत है ना, पांच दशमलव दो सात प्रतिशत। और वहीं ग्रामीण क्षेत्रों में देखें तो ये बहुआयामी गरीबी जो है ये उन्नीस दशमलव दो आठ प्रतिशत अब रह चुकी है, ठीक है। तो इतनी गरीबी यहाँ पर कम हो चुकी है, जो डेटा नीति आयोग के द्वारा दिया गया है उसके आधार पर हम कह रहे हैं, ठीक है। बढ़े आगे, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलें। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारत किस देश के साथ सैन्य अभ्यास नोमैडिक एलिफेंट जो है, सैन्य अभ्यास नोमैडिक एलिफेंट 2023 इसमें भाग ले रहा है, है ना, तो भाग ले चुका है, है ना। तो याद रखिएगा ये भारत और मंगोलिया की सेना के मध्य में हुआ, ठीक है ना। भारत और मंगोलिया के मध्य में नोमैडिक एलिफेंट जो है इसका आयोजन यहां पर किया गया है, ठीक। बढ़िया आगे चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि विंबलडन ग्रैंड स्लैम 2023 का मेंस टाइटल किस खिलाड़ी ने जीता है। और विंबलडन ग्रैंड स्लैम की बात कर लें, है ना, तो इस पे यहां पर देखा जाए स्पेन के खिलाड़ी है कार्लोस अल्काराज, ठीक है। कार्लोस अल्काराज जो आपके स्पेन से हैं, है ना, इनके द्वारा देखा जाए तो विंबलडन ग्रैंड स्लैम 2023 का मेंस टाइटल जीता गया है। ये किस देश से हैं? तो स्पेन से हैं, आप सभी लोग याद रखिएगा। और वहीं मार्कोटा, है ना, मार्केटा वोंड्रोसोवा जो है वो यहां पर वुमेन्स टाइटल का खिताब जो है यहां पर जीती हुई है, ठीक। अगला क्वेश्चन, आईआईटी दिल्ली की शहर में अपना पहला ग्लोबल कैंपस खोलने जा रहा है। और जैसे हमने देखा था यहां पर क्या चीज, तो आईआईटी मद्रास जांजीबार में खोल रहा है, वैसे ही आईआईटी दिल्ली जो है अपना पहला कैंपस जो है वो आबू धाबी में खोल रहा है। कहां पर? आबू धाबी। आबू धाबी कहां है? तो यूएई, ठीक है। तो यूएई के आबू धाबी में अपना पहला ग्लोबल कैंपस खोल रहा है। वहीं बात करें तो जांजीबार में आईआईटी मद्रास के कैंपस का उद्घाटन भी हो चुका है। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते? और भारत ने कुल कितने पदक जीते इसकी बात कर ले तो टोटल यहां पर 27 पदक भारत के द्वारा जीता गया है, जिसमें से 6 जो है, 6 आपके गोल्ड मेडल है, है ना, 9 जो है यहाँ पर सिल्वर मेडल है, ठीक है, और 12 जो है ये ब्रॉन्ज मेडल है। और टोटल बात कर ले तो टोटल 27 मेडल यहाँ पर है, है ना, 27 मेडल यहाँ पर जीते गए हैं। नहीं, सिल्वर यहाँ पर 12 है, ठीक है ना, याद रखिएगा सिल्वर मेडल 12 है और ब्रॉन्ज मेडल जो है ये आपके 9 है, ठीक है। तो टोटल यहाँ पर 27 मेडल जीते गए थे, 6 गोल्ड है ना, 9 ब्रॉन्ज और 12 सिल्वर मेडल, टोटल यहाँ पर 27 मेडल भारत के द्वारा जीता गया था। ठीक, अगला क्वेश्चन कि नीति आयोग के एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2022 में किस राज्य ने प्रथम स्थान हासिल किया है, है ना। और यहां पर अगर हम बात कर लें तो प्रथम स्थान किसने हासिल किया है बताएंगे सभी लोग, तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा तमिलनाडु। ठीक है, यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? तमिलनाडु। तमिलनाडु जो एक्सपोर्ट में अब महाराष्ट्र और गुजरात को पीछे छोड़ दिया है। अभी तक तमिलनाडु तीसरे चौथे नंबर पर रहते आ रहा था, लेकिन इस वर्ष देखें 2022 के आधार पर देखें तो एक्सपोर्ट के मामले में ये सबको पीछे छोड़ते हुए प्रथम स्थान पर आ चुका है। ठीक है ना, तो यहां पर तमिलनाडु जो है वो आपके प्रथम स्थान पर है। ठीक, बढ़े आगे, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि ऑस्ट्रेलिया के किस शहर ने कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 की मेजबानी न करने का फैसला किया है। और कॉमनवेल्थ गेम की अगर हम बात कर ले तो ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में होना था 2026 वाला, है ना। विक्टोरिया ने कहा कि भैया हम अपने यहाँ आयोजन नहीं करेंगे। देखिएगा ये कॉमनवेल्थ गेम होता क्या है, तो वैसे देश जो कभी ना कभी ब्रिटेन की गुलामी कर चुके हों, जहां पर ब्रिटेन का शासन रहा हो, है ना, तो इन सभी देशों के समूहों के लिए जो गेम खिलाया जाता है सभी उसमें शामिल होते हैं, इसको कॉमनवेल्थ गेम कहा जाता है। तो अब बहुत सारे देश जो है इसमें इंटरेस्ट दिखा नहीं रहे हैं, है ना। और विक्टोरिया जो ऑस्ट्रेलिया के कहा कि भैया हम तो 2026 वाला आयोजन नहीं कर रहे हैं और कोई ना कोई बहाना चाहिए, तो इसने कहा कि भैया इसमें पैसे बड़े स्तर पर खर्चे हो रहे हैं, हम इतना पैसा खर्चा नहीं कर सकते। ठीक है, तो याद रखिएगा विक्टोरिया के द्वारा ऐसा काम किया गया है। अगला कि भारत ने हाल ही में किस देश के साथ नई पीढ़ी के सैन्य उपकरण विकसित करने के लिए समझौता किया है। और अगर हम नई पीढ़ी के सैन्य उपकरण की बात कर लें तो इसमें फ्रांस जो है वो बड़े स्तर पर आगे रहता है। तो भारत ने फ्रांस के साथ ये समझौता किया है ताकि नई पीढ़ी के जो भी हमारे हथियार हैं, सैन्य उपकरण हैं, उसको हम क्या कर सके, विकसित कर सके। फ्रांस की बात करें, राफेल हमने वहीं से मंगाया है, जो 4.5 जनरेशन की वो फाइटर जेट है, ठीक है ना। साथ ही साथ आप सभी ने यह भी पढ़ा होगा कि हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की गई जिसमें दुनिया के सबसे हथियार आयातक देशों में देखें तो भारत जो है प्रथम स्थान पर है। भारत सबसे ज्यादा हथियार आयात करता है और इस वर्ष देखा जाए तो नंबर वन पर रहा है, ठीक है। तो फ्रांस के साथ हमने ये समझौता किया हुआ है, ठीक। अगला क्वेश्चन कि पीएम मोदी ने वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के इंटीग्रेटेड टर्मिनल का उद्घाटन किया, यह किस राज्य या यूनियन टेरिटरी में है? तो इसकी बात कर लें तो यह है आपके कहां पर, तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह, और यहां पर कहां, तो पोर्ट ब्लेयर में है ना, पोर्ट ब्लेयर में। और इसकी विशेष बात क्या है पता है क्या है कि यहां पर जो ऊपर का जो छत होता है ना, छत इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि लगता है कि ये क्या है, एक शीप है, ठीक है, एक शीप के जैसा यहां पर डिजाइन किया गया है, ठीक। तो इसका उद्घाटन कहां पर, तो पोर्ट ब्लेयर में इसका उद्घाटन किया गया है, ठीक। अगला क्वेश्चन कि हाल ही में पेरिस में आयोजित पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में पुरुष की भाला फेंक स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता हुआ है? तो उत्तर प्रदेश के जो अजीत सिंह हैं, उत्तर प्रदेश के अजीत सिंह के द्वारा जो हाल ही में पेरिस में आयोजित किया गया एथलेटिक्स चैंपियनशिप, इसमें भाला फेंक में जैवलिन थ्रो में अजीत सिंह ने गोल्ड मेडल जीता हुआ है। और ये कहां से, तो उत्तर प्रदेश से संबंधित है, ठीक है, उत्तर प्रदेश से संबंधित है, याद रखेंगे, ठीक। अगला क्वेश्चन कि हाल ही में एनी अवार्ड 2023 के लिए प्रोफेसर थलपिल प्रदीप को चुना गया है, यह भारत के किस प्रौद्योगिकी संस्थान से जुड़े हुए हैं? तो ये जुड़े हुए आपके आईआईटी मद्रास से, ठीक है ना, आईआईटी मद्रास से जुड़े हुए हैं। और इनके द्वारा है ना, इनको देखा जाए तो ये आईआईटी मद्रास में रसायन विज्ञान जो है, रसायन विज्ञान में देखा जाए तो ये प्रोफेसर रहे हैं, है ना। और इनके द्वारा जो पानी, पानी को साफ करने के लिए, पानी के साफ करने के लिए एक सस्ती सामग्री बनाई गई है जो बहुत ही कम पैसे में बन जाती है, उन्नत तकनीक है उसकी, है ना, लंबे अवधि तक चलने वाला है, ड्यूरेबल है। और इस काम के लिए इनको एनी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। एनी अवार्ड मूल रूप से जो पर्यावरण के क्षेत्र में बेहतरीन कार्य करते हैं उन कार्य करने के लिए वैसे लोगों को सम्मानित किया जाता है। तो एनी अवार्ड किससे, तो पर्यावरण और वैज्ञानिक अनुसंधान से जुड़ा हुआ है, ठीक है। और ये इस वर्ष प्रोफेसर थल्लपिल प्रदीप को दिया गया है, ठीक है ना, क्लियर।
चलिए बढ़ते अगले प्रश्न की ओर कि हाल ही में किस देश ने भारत की 105 कलाकृतियों को भारत को वापस किया है। देखिएगा भारत में बहुत सारे कला के रूप थे जिसमें प्राचीन काल, मध्यकाल, आधुनिक काल, हर समय काल में विभिन्न मूर्तियां बनाई गई और इन मूर्तियों की चोरी कर करके विभिन्न देशों में भेजा गया। तो 105 ऐसी कलाकृतियां जो थी यूएसए के द्वारा भारत को वापस किया गया है। किसके द्वारा? तो यूएसए के द्वारा। और ये बड़े महंगे महंगे होते हैं, ठीक है ना। तो ये यूएसए के द्वारा भारत को हाल ही में 105 कलाकृतियां वापस की गई है। अगला क्वेश्चन कि भारतीय तटरक्षक बल के 25वें महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और यहां पर बात कर लें, है ना, तो याद रखेगा, है ना, कौन है यहां पर? राकेश पाल, ठीक है। तो राकेश पाल जो है, राकेश पाल को भारतीय तटरक्षक बल यानी कि इंडियन कोस्ट गार्ड जो है इसके 25वें महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। तो सही उत्तर क्या है? राकेश पाल। अगला, हाल ही में किस भारतीय ग्रैंड मास्टर ने हंगरी में सुपर जीएम शतरंज टूर्नामेंट जीता हुआ है? और यहां पर देखा जाए तो भारत के जो युवा ग्रैंड मास्टर है आर प्रज्ञानंदा, है ना, आर प्रज्ञानंदा जो है, आर प्रज्ञानंदा के द्वारा ये शतरंज टूर्नामेंट जीता गया, ठीक है। तो आर प्रज्ञानंदा, ठीक है, याद रखिएगा। क्लियर? बढ़े आगे, मजा आ रहा है ना? मजा आ रहा है तो सभी लोग एक बार सेशन को लाइक और शेयर करें। अगला क्वेश्चन की हाल ही में पारंपरिक दवाओं पर आसियान देशों के सम्मेलन की मेजबानी किस देश के द्वारा की गई है? तो ये किया गया अपने प्यारे भारत के द्वारा। और भारत में देखें तो कहां पर? तो भारत के नई दिल्ली में इस सम्मेलन का आयोजन किया गया है। और मूल उद्देश्य क्या है कि जो पारंपरिक दवाएं हैं, पारंपरिक दवाओं को लेकर यहां पर बातचीत करना। जैसे भारत में आयुष मंत्रालय है, आयुष में देखें तो हमारा आयुर्वेद है, होम्योपैथी है, सिद्धा है, यूनानी है, सब कुछ है। तो ये क्या है? पारंपरिक चिकित्सा पद्धति है, हमारी जो पारंपरिक दवाएं हैं। तो इन सभी को लेकर यहाँ पर चर्चा पर चर्चा करने के उद्देश्य से देखा जाए तो भारत की मेजबानी में, है ना, इसका, इस सम्मेलन का आयोजन भारत के नई दिल्ली में किया गया है, ठीक है। बढ़े आगे, अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारत की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट किस राज्य में स्थापित की जा रही है? और भारत की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट की बात कर लें तो ये गुजरात में स्थापित की जा रही है। कहां पर? तो गुजरात में, आप सभी लोग याद रखेंगे, ठीक है। गुजरात में भारत की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट जो है उसको स्थापित किया जा रहा है। किसके माध्यम से? तो लंदन की एक कंपनी है, है ना, जिसका नाम क्या है? वन वेब, ठीक है। तो वन वेब जो है, वन वेब के सहयोग से इसकी स्थापना यहां पर की जा रही है, ठीक है। बढ़े आगे चलिए, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि वर्ष 2022-23 में देश में कुल बिजली उत्पादन का परमाणु ऊर्जा की हिस्सेदारी कितनी प्रतिशत है। देखिएगा देश में जो भी बिजली उत्पादन होता है उसमें सबसे ज्यादा हमारी जो योगदान रही है वो हम, है ना, किसके माध्यम से, तो कोयला आधारित संयंत्रों के माध्यम से उत्पादन करते हैं। धीरे धीरे हम इसको कम करके नवीकरणीय ऊर्जा जो है इसको हम ज्यादा करने का प्रयास कर रहे हैं। और नवीकरणीय में देखें तो हमारी परमाणु ऊर्जा भी आती है, और परमाणु ऊर्जा की बात करें तो 2022-23 की प्रश्न पूछ रहा है तो यहां पर याद रखेगा ये 2.8% रहेगा, ठीक है। तो जितना भी हमारा बिजली का उत्पादन होता है उसमें से लगभग 3% के आसपास, 2.8% के आसपास हम परमाणु के माध्यम से ऊर्जा का उत्पादन करते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। ठीक, बढ़े आगे चलिए अगला क्वेश्चन कि हाल ही में भारत ने देश में अर्धचालक आपूर्ति श्रृंखला को बढ़ावा देने के उद्देश्य से किस देश के साथ सहयोग ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। देखिएगा अर्धचालक यानी किसी को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, सेमीकंडक्टर बोलते हैं। और सेमीकंडक्टर का प्रयोग करके विभिन्न प्रकार के जो हमारे चिप हैं, सर्किट्स हैं, इन सारे सर्किट का निर्माण करते हैं, ठीक है। सबसे ज्यादा देखा जाए तो इसका आयात कहां से, तो ताइवान से करते हैं। लेकिन भविष्य में भारत में इसकी कमी ना हो, इसके लिए भारत ने जापान के साथ एक सहयोग ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया हुआ है, ठीक है। तो भारत और जापान के मध्य में जो सेमीकंडक्टर की आपूर्ति श्रृंखला है इसको बढ़ावा देने के उद्देश्य से ये सहयोग ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया, तो भारत और जापान के मध्य में किया गया, ठीक। अगला क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा लैटिन अमेरिकी राष्ट्र है जिसने भारत से तेजस खरीदने के लिए एक आशय पत्र पर हस्ताक्षर किया? आशय पत्र यानी कि यहां पर क्या चीज है, मतलब रिक्वेस्ट किया गया है कि हम आपका यहां पर तेजस जो है, तेजस को खरीदना चाहते हैं, आप हमें बेचिए, ठीक है ना। और ऐसा करने वाला देश कौन सा है, लैटिन अमेरिकी देश की बात की जा रही है। और लैटिन अमेरिकी देश में बात करें तो ये हो जाएगी आपकी अर्जेंटीना, ठीक है ना। तो अर्जेंटीना के द्वारा भारत से तेजस खरीदने की रुचि जो है, ये रुचि यहां पर दिखाई गई है, ठीक। अगला क्वेश्चन कि एशियाई सर्फिंग चैंपियनशिप का आयोजन किस देश में किया गया, और इसकी बात कर ले तो इसका आयोजन कहां पर, तो मालदीव में किया गया था, ठीक है। मालदीव में इसका आयोजन किया गया था एशियाई सर्फिंग चैंपियनशिप का। और इसकी बात कर लें, है ना, इसकी बात कर लें तो भारत जो रहा इसमें, भारत को क्या सा, तो ब्रॉन्ज मेडल जो है, ब्रॉन्ज मेडल यहां पर प्राप्त हुआ है, ठीक है। वहीं गोल्ड मेडल की बात करें तो जापान जो है, जापान को यहां पर गोल्ड मेडल प्राप्त हुआ, ठीक है। जापान प्रथम स्थान पर रहा, भारत तीसरे स्थान पर, तो तीसरे स्थान पर रहने के कारण हमें कांस्य पदक यहां पर मिला हुआ है, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि हाल ही में जीवन बीमा निगम के नए प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। एलआईसी की बात हो रही है और एलआईसी में बात करें तो सतपाल भानु, हमने यहां पर उत्तर देखा था। सतपाल भानु जो है ये हाल ही में एलआईसी के नए एमडी बनाए गए हैं, ठीक है। सतपाल भानु। एलआईसी की स्थापना की बात करें तो 1956 में इसकी स्थापना की गई थी और इसका मुख्यालय जो है वर्तमान में मुंबई में है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन कि हाल ही में भारत ने किस देश को आईएनएस कृपाण उपहार स्वरूप दिया गया है? आईएनएस कृपान है ना, और आईएनएस कृपान की बात करें हाल ही में हमने किसको दिया है तो वियतनाम को, ठीक है, वियतनाम को जो लेटेस्ट प्रकार के हथियार है उससे लैस है हमारा आईएनएस कृपान, और ये हमने वियतनाम को उपहार स्वरूप दिया हुआ है ताकि चीन का प्रभुत्व जो है दक्षिण चीन सागर में उस पर थोड़ा सा नियंत्रण यहां पर किया जा सके, ठीक। अगला क्वेश्चन कि हाल ही में विशी यशवंत घांडगे सुंडियाल मेमोरियल नामक स्मारक का अनावरण किस देश में किया गया है? तो याद रखिएगा ये इटली में किया गया है। कहां पर? तो इटली में। इटली में भी पूछे कहां? तो मोन्टोन में। इटली के मोन्टोन में इसका ये जो मेमोरियल स्मारक है इसका उद्घाटन किया गया है। किस लिए देखिएगा, अगर इसकी बात कर लें तो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जो भारतीय सैनिक थे जो वहां पर शहीद हुए हैं उन्हीं को सम्मान देने के उद्देश्य से इटली के मोन्टेन में विशी यशवंत घाटगे सुंडियाल मेमोरियल स्मारक का अनावरण किया गया है। कहां पर? तो इटली में किया गया है, आप सभी लोग याद रखेंगे, ठीक। अगला क्वेश्चन कि भारत में दूसरे सबसे लंबे समय तक सीएम पद पर रहने वाले मुख्यमंत्री कौन बन चुके हैं? तो ये बन चुके हैं उड़ीसा के मुख्यमंत्री जिनका नाम है नवीन पटनायक, ठीक है। तो नवीन पटनायक जो है ये सबसे लंबे समय तक बन, अपने पद पर रहने वाले दूसरे सीएम है, ठीक है। यानी कि नंबर वन पर कौन है? पवन कुमार चामलिंग, है ना। अगर हम बात करें कि भारत में सबसे लंबे समय तक, ठीक है ना, भारत में सबसे लंबे समय तक देखा जाए कौन है तो पवन कुमार चामलिंग, है ना। पवन कुमार चामलिंग जो कहाँ के चीफ मिनिस्टर रहे हैं तो ये रहे हैं सिक्किम के, ठीक है ना। सबसे लंबे समय तक रिकॉर्ड है इनका, और अब उनसे थोड़ा ही कम यहाँ पर नवीन पटनायक रह चुके हैं, वहीं एक वर्ष के आसपास है। अगर अगली बारी इनकी रहती है तो फिर पवन कुमार चामलिंग का भी रिकॉर्ड इनके द्वारा तोड़ दिया जाएगा, ठीक है ना। बढ़िया आगे चलिए अगला क्वेश्चन कि हाल ही में कोरिया ओपन में मेंस डबल्स का स्वर्ण पदक भारत की किस जोड़ी ने जीता हुआ है? तो जोड़ी की जब बात आए तो सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी, ये जोड़ी जो है ये गोल्ड मेडल लाती रही है। तो यहां पर हम बात करें सात्विक साईराज है ना, रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी, इन्होंने कोरिया ओपन में मेंस डबल में गोल्ड मेडल जीता हुआ है, ठीक है ना। आइए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि अमेरिकी नौसेना की पहली महिला प्रमुख के तौर पर हाल ही में किसे नामित किया गया? तो वहां के जो राष्ट्रपति है जो बाइडन, जो बाइडन के द्वारा लिसा फ्रैंकेटी जो है, लिसा फ्रैंकेटी का नाम यहां पर दिया गया, ठीक है। तो लिसा फ्रैंकेटी आप सभी लोग यहां पर याद रखेंगे, ठीक, क्लियर।
चलिए अगला क्वेश्चन कि हाल ही में भारत की पहली कैनबिस मेडिसिन परियोजना की शुरुआत कहां की जाएगी? कैनबिस यानी कि वही भांग जिसे हम आमतौर पर कहते हैं, और इसका प्रयोग देखा जाए तो नशीले पदार्थों को बनाने में ही किया जाता रहा है, है ना, इसलिए इस पर प्रतिबंध है, लेकिन इससे मेडिसिन भी बनाया जा सकता है। और ये जो है हमने कहां पर शुरू किया, तो ये हमने जम्मू में शुरू किया है। तो जम्मू में भारत की पहली कैनबिस मेडिसिन परियोजना की शुरुआत की जाएगी और इसके माध्यम से दवाओं का उत्पादन किया जाएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन कि हाल ही में किस देश ने टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज 100 रन बनाने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है? अभी तक ये रिकॉर्ड जो था वो श्रीलंका के नाम था, है ना, श्रीलंका के नाम था जिसने 13.2 ओवर में 100 रन बनाया था। अब ये रिकॉर्ड करते हुए अपना प्यारा भारत के नाम है। भारत ने 12.2 ओवर में देखें तो 100 रन बनाकर यहां पर नया मुकाम हासिल किया हुआ है। और भारत की बात करें भैया, क्रिकेट में तो इतना तगड़ा खेल रहे हैं कि दिल बाग बाग कर दे रहे हैं, ठीक है ना। आपने देखा ही होगा जो वनडे विश्व कप चल रहा है, 10 मैच और दसों के 10 भारत ने जीता हुआ है। 11वां जो है वो आज है, है ना, आज ही है ना 19 तारीख, तो आज है फाइनल मैच, है ना। तो छठ महापर्व भी है, फाइनल मैच भी है, तो छठी माता जो है इनकी कृपा जो है, है ना, वो तो बनी ही रहेगी। और इस वर्ष का विश्व कप अपने प्यारे भारत में ही आने वाला है। अभी तक 2 हमने जीता है, तीसरा विश्व कप भी आज आने वाला है। तो ये रिकॉर्ड अपने प्यारे भारत के द्वारा बनाया गया, ठीक है। अगला, world youth deaf badminton championship में किस भारतीय ने हाल ही में गोल्ड मेडल जीता हुआ है? और यहां पर बात करें तो राजस्थान की रहने वाली जो गौरांशी है, है ना, गौरांशी के द्वारा ये गोल्ड मेडल जीता गया है, ठीक है ना, क्लियर। आइए अगला प्रश्न कि हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने जूनियर विश्व चैंपियनशिप 2023 में 50 मीटर फ्री पिस्टल स्पर्धा में 2 स्वर्ण पदक जीते हुए हैं? और यहां पर देखें, है ना, तो याद रखिएगा, है ना, यहां पर किस भारतीय खिलाड़ी, तो याद रखेंगे ऑप्शन सी, है ना, कमलजीत जो है, कमलजीत के द्वारा यहां पर जूनियर विश्व चैंपियनशिप 2023 के 50 मीटर फ्री पिस्टल स्पर्धा में 2 स्वर्ण पदक जीते गए हैं। इसका आयोजन कहां पर किया गया था? तो आयोजन की बात करें तो कोरिया में, और कोरिया में भी देखा जाए तो चांगवोन में, है ना, कोरिया के चांगवोन में इसका आयोजन किया गया और इसमें 2 गोल्ड मेडल कमलजीत के द्वारा जीता गया है। क्लियर, बढ़िया। आगे अगला क्वेश्चन कि निम्न में से किस भारतीय जेवलिन थ्रोअर के द्वारा लेबनान एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में गोल्ड मेडल जीता गया है? और यहां पर देखें तो दो खिलाड़ी, है ना, कौन, एक तो किशोर जेना और दूसरे अन्नू रानी, है ना, दोनों ने यहां पर गोल्ड मेडल जीता हुआ है, अर्थात ऑप्शन सी हो जाएगा उपर्युक्त ए और बी दोनों। तो ऑप्शन सी अन्नू रानी और किशोर जेना दोनों ने ही यहां पर जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीता हुआ है, ठीक है, क्लियर, बढ़िया। आगे चलिए अगला क्वेश्चन कि बॉम्बे हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और बॉम्बे हाई कोर्ट की हमने बात किया था देवेंद्र कुमार उपाध्याय, ठीक है ना। तो देवेंद्र कुमार उपाध्याय जो है इनको बॉम्बे हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है ना। बॉम्बे हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन कि हाल ही में दक्षिण कोरिया के चांगवोन में आयोजित I S S F junior shooting विश्व चैंपियनशिप 2023 में भारत का कौन सा स्थान रहा है? ठीक है, यानी कि भारत की बात कर ले तो देखिएगा पहले स्थान पर रहा चीन, है ना, पहले स्थान पर रहा चीन जिसके द्वारा टोटल 28 मेडल जीते गए, ठीक है। दूसरे स्थान पर रहा अपना प्यारा भारत, है ना, और भारत की बात करें तो भारत ने टोटल यहां पर 17 मेडल जीते। तीसरे नंबर पर यहां पर रहा है यूक्रेन, है ना, तीसरे नंबर पर यूक्रेन जिसके द्वारा, है ना, 10 मेडल यहां पर जीते गए। तो भारत की बात हुई थी तो भारत अपना प्यारा दूसरे नंबर पर रहा है और 17 मेडल में से देखा जाए तो 6, 6 और 5 ऐसे याद रखिए, 6, 6 दूना 12 और 5 17, है ना। तो 6 यहां पर हमने गोल्ड मेडल जीता हुआ था, 6 हमने यहां पर सिल्वर मेडल जीता हुआ था और 6 की बात करें तो 6 5 हमने यहां पर ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ था। तो याद रखिएगा टोटल 17 मेडल हमने जीता और दूसरे स्थान पर हम यहां पर रहे थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि इंडिया एआई ने उभरती प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया हुआ है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है और दुनिया जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की ओर ही जा रही है। मशीन को हम समझदार बना रहे हैं, वो खुद से समझ जाए और समझ के काम यहाँ पर कर डाले, है ना। तो इंडिया एआई जो है ये मेटा के साथ, है ना, मेटा के साथ ये समझौता किया हुआ है। किसके साथ? तो मेटा के साथ समझौता किया हुआ है एआई क्षेत्र में एआई प्रौद्योगिकी जो है इसको बढ़ावा देने के लिए, ठीक है ना, क्लियर। चलिए अगला प्रश्न कि दुनिया के सबसे बड़े म्यूजियम युगे युगीन भारत का निर्माण किस शहर में किया जाएगा? तो इसकी हमने बात की थी, है ना, इसकी हमने बात की थी, ये हो जाएगा आपका नई दिल्ली। तो नई दिल्ली में देखे तो युगे युगीन नामक, है ना, युगे युगीन भारत नामक सबसे बढ़िया, सबसे बड़ा दुनिया का म्यूजियम यहाँ पर खोला जाएगा, ठीक है। और शायद ये आज का अंतिम प्रश्न है, है ना। तो टोटल लगभग एक घंटे दस मिनट के आसपास अपनी सेशन चली और इसमें हमने टोटल जो जुलाई महीने के महत्वपूर्ण घटनाक्रम रहे थे 80 महत्वपूर्ण घटनाक्रम, इसको हमने यहाँ पर कवर करने का प्रयास किया है। आशा करता हूं सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और साथ ही साथ, है ना, आज छठ महापर्व है तो ग्यारह बजे वाली सेशन आज ऑफ रखते हैं क्योंकि अब मार्केटिंग भी करना पड़ेगा ना, तो आज ग्यारह बजे वाली सेशन जो है उसको ऑफ रखते हैं, ठीक है। और कल सुबह वाली सेशन भी ऑफ रखेंगे क्योंकि शाम को घाट जाएंगे तो सुबह उधर से लौटेंगे और लौटते लौटते लगभग सात साढ़े सात तो हो ही जाएंगे, जिस कारण से सात बजे वाली सेशन कल नहीं करेंगे, कल ग्यारह बजे वाली सेशन कर लेंगे, है ना। आज ग्यारह बजे वाली और कल सुबह सात बजे वाली दो सेशन को मैं ऑफ रख रहा हूं क्योंकि छठ महापर्व है, इसको भी तो एंजॉय करना है, है ना, इसको भी तो एंजॉय करना है। दिल्ली से आए और अच्छे से एंजॉय ना करें तो फिर कैसे मजा आएगा, ठीक है। तो ये हो गया ग्यारह बजे वाली आज ऑफ और कल सुबह सात बजे वाली ऑफ, ठीक है। कल ग्यारह बजे वाली सेशन आपकी होगी और फिर उसके बाद से सारी क्लासेस जो है वो कंटिन्यू हो जाएगी, ठीक। तो सेशन समाप्त करने से पहले पुनः आप सभी को छठ महापर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। सभी लोग एंजॉय कीजिए, परिवार के साथ मिलकर जाइए, छठी मैया की आराधना कीजिए, छठी मैया की कृपा आप सभी पर बनी रहे और ये वर्ष जो रहे वो आप सभी के सफलता का वर्ष रहे, ऐसी कामना रहेगी। छठी मैया से ऐसी दुआएं मैं अवश्य ही मांग लूंगा कि सभी की सफलताएं इस वर्ष सुनिश्चित हो और साथ ही साथ आप लोग अपना मेहनत करना भी ना छोड़े। तो एंजॉय कीजिए दिल से, अभी पढ़ाई को आज साइड कर दीजिएगा, मैं बोल रहा हूं, है ना। आज छठ पर्व एंजॉय कीजिएगा कल सुबह तक, और फिर जब पढ़ाई में लगिएगा ना तो फिर किसी और चीज के बारे में नहीं सोचना है, ठीक है। तो चलिए फिर सेशन को समाप्त करते हैं, मिलते हैं कल ग्यारह बजे। फिलहाल के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।